हेलो गाइज रेंबार चैनल में आप सबका स्वागत है आज मैंने पेपर कटिंग आर्ट के लिए जो नाइप यूज़ेता है उसका कंप्लेट रिफिल करूंगा यह वन अप दा आर्ट वाग है मेरा मैं पिछले तीन साल से पेपर कटिंग आर्ट कर रहा हूं चलिए सब्सक में यह एलुमिनियम के बनाए हुआ है इसका खाम मैं खोल देता हूं अब देख रहा है इसका नाइफ और ब्लेड कितना सार्फ है यहां पर एक ग्रीड देखने को मिल जाएगा यह नो स्लिप के लिए है स्लिप ना करें इसलिए यहां पर ग्रीड है देखें कैसे मैं खू इसका ब्लेड चेंज कर सकते हैं मैं लगा लाता हूं फिर से ब्लेड ब्लेड इसके साथ आप लोग को मिल जाएगा फाइब रिप्लेशिबल ब्लेड एक बॉक्स के अंदर इसका ब्लेड अलग से आप लोग खरीच सकते हैं हमाजन से देखिए इसका ब्लेड कितना शार्फ है यह भी अलुमिनियूम का है कि बीगिनर्स के लिए यह वाला नाइफ बहुत ही खेलफुल होगा कैसे हम लोग डिटेल नाइफ केन को यूज कर सकते हैं अब लोग देख रहे हैं यहां पर कैसे मैं डिटेल नाइफ केन को यूज कर रहा हूं लाइन के एज बराबर मैं काट कर रहा हूं इसका नाइफ बहुत ही शार्फ है ब्लेड अब लोग असानी से इसको काट कर सकते हैं सेकंड जो नाइफ मैं यूज करता हूं वह है अल्फा ब्रेंड डिटेल नाइफ फर डिजाइनर यह मेड इन जैपन है अब लोग देख सकते हैं नमबर 218 यहां पर भी ग्रीड है पकड़ने के लिए इसलिप ना हो जाए इसलिए एक रीट है यहां पर और एक चीज़ है जो ब्लेड को हिलने नहीं देगा देखते हैं हम लोग ऐसे इसका ब्लेड चेंज कर सकते हैं इसका ब्लेड अब लोग देखिए बहुत ही सार्फ है डीटेल नाइफ पेंसे भी यह बहुत सार्फ है पाइब रिप्लेसेबल ब्लेड ए असनी से आप लोग पकड़ सकते हैं और बहुत इजी तू है चलिए देखते हैं कैसे अलफा डीजाइनर नाइफ का अम लोग यूच कर सकते हैं यह पकड़ने में बहुत ही आशान है इसका नाइफ इसका ब्लेड बहुत ही छोटा है तो इसलिए हाथ में भी नहीं आएगा जो डिटल नाइफ पेन में हाथ में लग जाता है वह यहां पर नहीं होगा वह है डी 500 जीपी इंटी काटर अब मेड इन जापन है अब पर देख सेकें उसा का मेड इन जापन इस प्रॉफेशनल आर्टिस्ट के लिए है जो प्रॉफेशनली काम करते हैं पेपर काटिंग आर्ट के उपर ओ लोग एईज कर शकते हैं यह अलुमिनियूम के बना हुआ है बहुत हलका है इसका वेट बहुत ही लाइट वेट है यहां पर राबार का पैट देखने में मिल जाएगा आप लोग आसा नहीं से यहां पर पकड़ सकते हैं उसके बाद यहां पर ग्रीड भी है जो चाहिए आप लोग नीचे भी पकड सकते हैं इसको इसके साथ अब लोग को मिल जाएगा फाइब ब्लेट इसका ब्लेट बहुत सार्फ है बहुत मतलब बहुत सार्फ है इसका प्राफेशनल लोगों के लिए है इसका ओट जेनल ली नीचे है उपर जो अलुमिनियूम साइट है वो बहुत हलका होता है इसका और एक सीरीज मिल जाता है आप लोग को दिखने में सेम वो भी एंटी काटर ही है उसका सीरीज है एस डाबलू 600 जीपी बट यहां पर चेंज जो है वह है इसका ब्लेट थोड़ा एंगेल है यहां पर थर्टी डिग्री एंगेल ब्लेड है जेनरली कार्फ पार्ट के लिए यह नाइफ यूज होता है जहां पर कार्फ ज्यादा होता है वहां पर यह वाला ब्लेड अब लोग आसानी से चला सकते हैं प्रफेशनल जो लोग होता है जो पेपर कटिंग आर्टीस्ट होता है वह वाला ब्लेड इउज करते हैं चलिए देखते हैं कैसे इंटी कटर हम लोग इउज कर सकते हैं यह भी सेम जाशा है जो आलफा में देख रहे थे यह भी बहुत असानी से आप लोग चला सकते हैं इसका ब्लेड बहुत ही छोटा है तो अब लोग इजी ली इसको हैंडल कर सकते हैं जैसे भी चाहिए जो कार्ब इंटी कटर है वो जनलेली कार्ब पोर्शन के लिए यह नाइफ यूज होता है अब लोग देख रहे हैं यह एक कार्ब पार्ट के लिए यह वाला नाइफ बहुत ही हेलफुल है अब ही सब नाइफ के अंदर कंपरेजिन्स टाड़ी करते हैं कौन सा नाइफ अच्छा होगा और कौन सा नाइफ सही रहेगा दाम की सबसे पहला जो है डिटाल नाइफ ओंडेट से टू यह अंदर मिल जाएगा सेकेंड जह है ऑलफा ओ यह एट हंडेट से 2,0 के अंदर मिलेगा और लास्ड जो है एंटेकाटर ओ अप लोग को मिलेगा 2,000 से 3,000 के अंदर अब डिटियल नाइफ है जो बीगिनेर्ट लोग है वो जो जेनरेटी स्टार्ट कर रहा है पेपर कटिंग आड़ उसके लिए डिटियल नाइफ हैं सही रहेगा क्योंकि वो टुहंड के अंदर मिल जाता है मैं generally एई प्रेफर करता हूं क्योंकि alpha जो knife है मैं एई-प्रेफर करता हूं क्योंकि इसका दाम भी σही है and easy to handle आप लोग anti cutter भी चेक करके देख सकते हैं कैसे लग रहे आप लोग को वीडियो में तो कैसे लगा मेरा वीडियो आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताईए एंड कौन सब नाइप अब लोग को अच्छा लग रहा है चेक करके बता सकते हैं सब नाइप का लिंक देस्क्रिप्शन रहाएगा वहां से आप लोग खरी सकते हैं मैं मेरा आर्ट वाक शेल भी करता हूँ आप लोग खरी सकते हैं मेरे से पर सब नमबर स्क्रीन पे दीख आप लोग वहां से कानेट कर सकते हैं थैंक यू सो मच फर वाचिंग मैं वीडियो चलिया मिलते है आगले वीडियो पे थैंक यू